इनी तमाम बातों को समझने के लिए आएए चलते हैं चिकित्सक के पास चिकित्सक के द्रश्टी कोर में हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट विशह पर जो की है गठिया यानि जोडों का दर्द यानि कि आर्थराइटीज हम आपको बताते हैं एक बड़ा of symptoms का कलेक्शन है जब यहां कई सारे symptoms से साथ कलेक्ट हो जाते हैं तो यहां arthritis के form में आ जाते हैं नहीं जो गठिया है हम सब के परिवार में कुई न कोई गठिया से जरूर्व एव्स्री साहर्त होगा पहला हो गया Osteo Arthritis, दूसरा हो गया Rheumatoid Arthritis, तीसरा हो गया Gout, चौथा हो गया Psoriatic Arthritis और पांचवा हो गया Traumatic Arthritis. यह पांचवा की Arthritis हम सबको पता है, लगभग उसका कहीं न कहीं हम लगोंने नाम सुन रखा है. मैं आपको आपकी जानकारी के लिए इसका differentiation बता देता हूँ, ताकि आप आगे कभी इलाज करें, तो आप सही व्यक्ति और सही इलाज करें, यही स्कारक्रम का मकसद है. सबसे पहले आजाते हैं Osteo Arthritis पे, Osteo Arthritis सबसे जादा होने वाली Arthritis है, इसको wear and tear Arthritis भी कहते हैं, इससे जोडों में आपके जो कार्टिलिज होती है, उसको नुकसान पहुंचता है, वो रप्चर हो जाती है, यह जो Osteo Arthritis होती है, यह बड़े जोडों में होती है, ज कूले से शुरू होगा, फिर दूसरे कूले में जाएगा यह घुटने में जाएगा, उसके अलावा, यह जो Osteo Arthritis होती है, इसको पता करने का भी बड़ी असाम सी बात है, दो बाते मैं आपको बताना चाहूंगा, पहली कि अगर आपको जीने चरने में दिक्कत हो रही है हड़ी खट-खट बोल रही है, क्रैकिंग आप जॉइंट्स हो रहा है, तो आप समझ सकते हो सकता है आपके Arthritis हो, यह जो Osteo Arthritis हो, दूसरी सिती जो इसमें होती है, आप जब चलते हैं और जब रुखते हैं, तो आप जादा देर खड़े नी रह पाते हैं, अगर आपको जादा देर खड़े रहने में दर्द है, तो आपको Osteo Arthritis है, इसको पता करने की यह दो तरीके हैं, इसके अलावा आप एक स्रे करा ले अपने जॉइंट का, आपको जॉइंट स्पेस रिडियूस मिलेगा और आप जालनेंगा Osteo Arthritis है, दूसरा आता है Rheumatoid Arthritis, Rheumatoid में हैं तो इन उगलियों में भी है, यह होगे Rheumatoid, इसको पता कराने का 1.500 रुपए की जाँचाई, ESR Factor, अगर आपका ESR बढ़ा है, कभी वे आप रिपोर्ट कराईए, उसमें ESR देख लीजे, अगर ESR बढ़ा है, तो आपके Rheumatoid Arthritis है, और R.A. Factor करा के आप इसको कनफर्म कर सकते हैं, तीसा हमने बता है, गाउट, गाउट वे सिती होती ही, जब हम लोगों के बड़े बुजुर्ग आपने देखा होगा, उनके इन में लार्ज, यह जो छोटे जोटे जोट का great finger होती है, या great toe होता है, इस पर उभार आ जाता है, जब यहां condition हो जाए, त स्टर्स के डेपॉजिशन से होती है, और इसको सही करना भी बहुत असान है, तो आप यूरिक आसिट चेक कर आ लें, और आप प्रोटीन डिश्च कंपाउंट्स को खाना कम कर दें, तो आप देखेंगे कि आपका गाउट ठीक होने लगा, चौता सोरियाटिक कहते हैं, पाचमी आती है, ट्रॉम bought, हमारे क्लिनिक पर आते हैं मरीज, हो कहते हैं, ढक्सा 20 साल पहले चोट लगी ती, लेकिन अब बहुत दर्द होने लगा है, तो बीस साल पहले की चोट का दर्द अब हो रहा है, तो यही ट्रॉमाटिक आर्थ्राइटीज है, जब आप करिस्पॉंडलाइटिस भी गठिया का पार्ट है और तमाम ऐसे पार्ट हैं तो यह कुछ मैं आपको बाते बताया क्योंकि अगर आप जच कर लेंगे तो आप अपने को ठीक भी कर लेंगे झाल झाल लग्याल झाल झाल